हेलो फ्रेंड्स, मैं संदीप आप सब लोगों का फिर से एक बार स्वागत करता हूँ मेरे इस नई वीडियो में और हमारे यूट्यूब चैनल पे। गाइस, आज का वीडियो हमारे Lower Back Pain relief series का सेकंड वीडियो है और आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं four types of slip disc के बारे में। तो जब भी हमें Slip Disc होता है तो उस वजह से हमारे लोअर बैक में बहुत पेन होता है। उसके साथ कुछ लोगों में ये जो पेन होता है वो लोअर बैक से लेके नीचे पैरों में चला जाता है, बैक ऑफ the leg चला जाता है, उसको हम बोलते हैं Sciatica Pain. तो गाइस, ये जो Sciatica Pain होता है, Lower Back Pain होता है because of Slip Disc, तो इसके पीछे हमेशा ये चारों में से कोई एक रीजन हमें देखने को मिलता है। अगर आपका Lower Back Pain हो रहा है और आपने अगर उसका एमआरआई रिपोर्ट निकाला है तो आप अभी एमआरआई रिपोर्ट चेक करो, ये चारों में से कोई एक टाइप आपको वहाँ पे दिखाई देगा। तो गाइज, आज का वीडियो आप लोगों के लिए भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि आज आप लोगों को इस चार टाइप के बारे में मैं इन डिटेल इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ। अब ये चार टाइप जानना हमारे लिए इसलिए भी ज़रूरी होता है क्योंकि काफ़ी लोग कंसल्टेशन में हमसे सवाल पूछते हैं, सर मुझे Slip Disc हो गया है, फिर वो ठीक होगा या नहीं होगा, होगा तो कितना टाइम लगेगा, उसके बाद मैं नॉर्मल एक्टिविटी कर सकता हूँ कि नहीं कर सकता। तो इन सारे सवालों का जवाब जो होता है वो आपके इस टाइप होता है उस टाइप पर डिपेंड करता है। तो गाइज, इस वीडियो को पूरा देखिए, लाइक कीजिए, शेयर तो जरूर कीजिए क्योंकि आपका एक शेयर किसी को भी Lower Back Pain से बचा सकता है। तो गाइज, अब हम वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं हमारे वो चार टाइप्स जिसकी वजह से हमें Slip Disc हो सकता है। तो गाइज, Slip Disc का जो सबसे पहला टाइप आता है वो आता है Disc Degeneration. अब इसमें आता है Annular Tear. ये जो Disc Degeneration होता है ये ओल्ड एज लोगों में बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है क्योंकि जैसे हमारी उम्र बढ़ती जाती है तो नेचुरली हमारे बॉडी में वेयर एंड टेयर की प्रोसेस शुरू हो जाती है। उस केस में हमारा जो डिस्क होता है उसमें भी वेयर एंड टेयर की वजह से उसका थिकनेस कम होने लगता है और उस वजह से अगर हमारे डिस्क के ऊपर बहुत ज़्यादा प्रेशर आ गया, कुछ जर्की मूवमेंट आ गया, तो उस केस में Annular Tear होने के चांसेस बहुत ज़्यादा देखने को मिलते हैं। अब Annular Tear होता क्या है, तो ये है हमारा इंटरवर्टिब्रल डिस्क। इसका अब मैंने टॉप व्यू यहाँ पे ड्रॉ किया है और ये है हमारे L four L five S one vertebra. अब ये जो बीच में आप देख रहे हो ये है हमारा डिस्क जो साइड व्यू से है, ये है साइड व्यू, ठीक है। अब ये जो Slip Disc का प्रॉब्लम होता है ये एल फोर एल फाइव या एल फाइव एस वन में सबसे ज़्यादा देखने को मिलता है, इसलिए यहाँ पे मैंने ड्रॉ किया है। अब जो हमारा इंटरवर्टिब्रल डिस्क होता है उसके अगर आप ये बाहर के स्ट्रक्चर देखोगे तो इसको हम बोलते हैं एन्युलर फाइब्रोसिस। ये आउटर रिंग वाला स्ट्रक्चर होता है, ये फाइब्रस मटेरियल होता है, एकदम से कड़क वाला मटेरियल होता है। और इसके बीच में जो रेड कलर का आप देख रहे हो ये है हमारा न्यूक्लियस पल्पोसस। अब एक जेली लाइक जेली लाइक मटेरियल होता है जिसमें वाटर कंटेंट ऑलमोस्ट 80% होते हैं, तो ये जेली लाइक मटेरियल होता है। अब इस डिस्क का जो मेन फंक्शन होता है, जब भी हमारे वर्टिब्रा के ऊपर कोई प्रेशर आता है, जर्क आता है, तो उसको एब्जॉर्ब कर लेना, ये शॉक एब्जॉर्बर का काम करती है। अब जो Annular Tear है उसमें क्या होता है, हमारे जो एनुअल जो रिंग्स होते हैं, एनुअल रिंग्स होते हैं, तो उसमें काफ़ी बार क्या होता है, अगर जैसे मैंने बोला जर्क आने की वजह से कुछ जर्क की मूवमेंट आता है, कुछ उसके ऊपर प्रेशर आता है, तो काफ़ी बार ये जो रिंग्स होते हैं ये ऐसे बाहर की तरफ यहाँ पे ऐसे ब्रेक होना शुरू कर देते हैं।
ऐसे ब्रेक हो जाते हैं, ठीक है। अब अंदर वाले रिंग्स है जो तो नॉर्मल रहते हैं, पर बाहर का कुछ पोर्शन रिंग का ऐसे किसी साइड से ब्रेक होने लगता है। तो गाइस जब ये आउटर साइड ब्रेक होने लगता है तो इसको हम बोलते हैं Annular Tear. ये जो एन्युलर रिंग्स होती है टीयर हो जाती है, इसको बोलते हैं Annular Tear. तो ये एन्युलर रिंग अगर बाहर की तरफ कहीं भी टीयर होते हैं तो उसकी वजह से लोगों में जो Lower Back Pain होता है उसकी इंटेंसिटी बहुत ज़्यादा होती है, क्योंकि ये जो एन्युलर रिंग्स होते हैं उसका जो आउटर वन थर्ड पोर्शन होता है वहाँ पे जो नर्व एंडिंग होते हैं वो बहुत ही स्ट्रांग होते हैं, इसलिए वो जो पेन इंटेंसिटी वो भी बहुत ज़्यादा होती है। तो गाइज ये था फर्स्ट टाइप Slip disc होने का, जिसको हमने देखा कि Disc Degeneration की वजह से कैसे Annular Tear हो जाता है और उसकी वजह से हमें क्या क्या प्रॉब्लम्स हो सकते हैं। तो अगर आपके एमआरआई रिपोर्ट में अभी ये लिखा होगा Annular Tear, तो अभी आपको समझ में आया होगा कि उसका मीनिंग क्या होता है। अब हम देखते हैं हमारा दूसरा टाइप। तो Slip disc का जो सेकंड टाइप आता है वो आता है Disc Bulge, इसको डिस्क Protrusion भी बोलते हैं। अब जो पहले वाला हमने देखा था Annular Tear, उसमें हमने देखा था कि जो बाहर के रिंग्स होते हैं एन्युलर रिंग्स वो टीयर हो जाते हैं, बट जो अंदर वाला जो लिक्विड होता है वो वैसे के वैसे रहता है, वो बाहर नहीं आता। बट इसमें क्या होता है, Disc Bulge या Protrusion में होता क्या है, जो बाहर वाले एन्युलर रिंग्स होते हैं वो इंटैक्ट होते हैं, वो एक दूसरे से जुड़े होते हैं, वो ब्रेक नहीं होते। बट ये जो प्रेशर आने की वजह से या फिर डिस्क के ऊपर जो भी जर्क आने की वजह से ये जो अंदर वाला जो लिक्विड होता है, जो जेली काइंड ऑफ मटेरियल होता है जिसको हम बोलते हैं न्यूक्लियस पल्पोसस, वो क्या करता है, अंदर वाले कुछ रिंग्स को ऐसे यहाँ पे ब्रेक कर देता है और ब्रेक करने के बाद ये बाहर निकलने की कोशिश करता है। जब ये बाहर निकलने की कोशिश करते हैं तो इसकी वजह से इस वाले पोर्शन में एक हल्का सा बल्ज, या आप उसको गुब्बारा भी बोल सकते हो, हल्का सा एक बल्ज बाहर निकल के आता है इस वाले एरिया में। आप इस साइड इमेज में आप यहाँ पे देख सकते हो, ये जो बल्ज बाहर दिख रहा है इसको हम बोलते हैं Disc Bulge. अब ये हो गया सेकंड टाइप, जिसकी वजह से काफ़ी बार क्या होता है, ये Disc Bulge अगर थोड़ा ज़्यादा होता है तो इसकी वजह से ये जो पीछे पड़ी जो नर्व होती है साइटिका नर्व, उसको भी प्रेस कर सकता है और उसी का जो होता है प्रॉब्लम होता है साइटिका नर्व पेन। तो उसका मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा, उसमें हम इन डिटेल भी इसके बारे में डिस्कशन कर लेंगे। तो जो सेकंड टाइप हमने देखा वो था Disc Bulge, डिस्क Protrusion, जिसमें हमने देखा कि अंदर वाले कुछ रिंग्स ब्रेक होके ये जो न्यूक्लियस पल्पोसस होता है बाहर आने की कोशिश करता है, बट बाहर के रिंग्स वैसे ही होते हैं, जुड़े हुए होते हैं और इसकी वजह से वो बाहर एक बल्ज देता है जिसको हम बोलते हैं Disc Bulge. अब हम देखते हैं हमारा थर्ड टाइप। तो गाइस Slip disc का जो थर्ड टाइप होता है वो होता है Disc Herniation, इसको डिस्क Extrusion भी बोलते हैं। जो हमने सेकंड वाला देखा था Disc Bulge, उसमें हमने देखा था कि बाहर के रिंग्स तो पूरे जुड़े हुए होते हैं, बस ये लिक्विड बाहर आने की कोशिश करता है अंदर वाले कुछ रिंग को तोड़ के। अब जो Disc Herniation होता है उसमें क्या होता है, ये जो लिक्विड होता है न्यूक्लियस पल्पोसस, ये एन्युलर रिंग के पूरा जो लेयर होता है उसको किसी एक साइड से तोड़ के ये पूरा के पूरा बाहर आ जाता है। अब इसमें क्या होता है, ये जो लिक्विड होता है पूरा इंटैक्ट होता है, एक साथ जुड़ा हुआ होता है। अब ये बाहर आने की वजह से ये जब लिक्विड बाहर आता है, अगर हम इसको साइड व्यू से देखेंगे तो जैसे हम अभी एल फाइव एस वन में यहाँ पे देखेंगे, ठीक है, तो ये लिक्विड पूरा के पूरा ऐसे बाहर निकल के आता है, ठीक है। ये पूरे जो रिंग्स होते हैं पीछे के उसको तोड़ के ऐसे पूरा बाहर निकल के आता है। अब गाइज ये जब बाहर निकलता है तो इसके पीछे पड़ा होता है ऐसा हमारा स्पाइनल कैनाल। अब एक कैनाल में आके काफ़ी बार ये क्या करता है, पीछे जो पड़ी नर्व होती है उसको प्रेस करना शुरू कर देता है। तो इस केस में काफ़ी बार लोगों को Sciatica Pain होता है, उसके साथ काफ़ी बार जो थिकल सैक होता है अपना उसको भी प्रेस करना लग जाता है।
तो उस केस में काफ़ी बार नर्व पेन होता है, पैरों में पेन जाने, टांगों में पेन जाने के केसेस हमें देखने को मिलते हैं। तो यह था Disc Herniation, जिसमें वो जो डिस्क का जो लिक्विड होता है अंदर वाला, वो पूरा के पूरा लेयर तोड़ के बाहर आता है और इसी को बोलते हैं हम Disc Herniation. अब हम देखते हैं इसका फोर्थ टाइप। तो गाइस Slip Disc का जो फोर्थ और लास्ट टाइप आता है वो होता है Disc Sequestration. अब जो हमने थर्ड वाला देखा था हर्निएशन का, उसमें देखा था कि कैसे जो लिक्विड होता है न्यूक्लियस अंदर का, ये रिंग को ब्रेक करके बाहर की तरफ निकल के आता है। अब ये चौथे वाले में होता क्या है, ये जो लिक्विड होता है इसके कुछ पार्टिकल्स ऐसे इससे अलग होकर टूट के इधर उधर बिखरना शुरू कर देते। अब अगर हम साइड व्यू से देखेंगे तो ये जो लिक्विड बाहर आया है इसके कुछ पार्टिकल पीछे जो कैनल पड़ी होती है स्पाइनल कैनल, उसमें बिखरना या फंसना शुरू कर देते हैं। अब ये जो कंडीशन होती है फोर्थ वाली, ये बहुत क्रिटिकल होती है। अगर ये सिचुएशन है तो शायद आपको इसमें सर्जरी का सहारा लेना पड़ सकता है। तो गाइस जब भी Slip Disc होता है और उस कंडीशन में हम हमारे लोअर बैक का एमआरआई रिपोर्ट कराते हैं, तो जो अभी चार टाइप्स हमने Slip Disc के देखे तो उसी में से कोई एक टाइप आपको वहाँ पे दिखाई देगा। उसके साथ एमआरआई रिपोर्ट में यह भी लिखा होता है कि आपका जो लिक्विड होता है डिस्क से जो बाहर निकलता है तो कौन से डायरेक्शन में निकलता है, वो न्यूक्लियस कौन से डायरेक्शन में चला जाता है। तो ये भी जानना बहुत इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि उसी के ऊपर आपका जो भी Slip Disc हुआ है वो कितना सीवियर है कितना नॉर्मल है हम डिसाइड कर सकते हैं। तो जो भी लिक्विड बाहर निकलता है उसके जो डायरेक्शंस होते हैं उसमें सबसे पहले आता है पोस्टेरो सेंट्रल। अब ये पोस्टेरो सेंट्रल को देखने से पहले हम ये देखेंगे कि हमारे बॉडी का एंटीरियर और पोस्टीरियर साइड कौन सा होता है। अब अगर आप साइड से देखोगे, ये हो गया साइड व्यू, तो ये मेरा स्पाइन है, तो इसमें ये हो गया एंटीरियर साइड और ये हो गया पोस्टीरियर। मतलब मेरे स्पाइन के जो आगे वाली साइड होती है मेरे फेस की तरफ वो होती है एंटीरियर, और जो बैक की तरफ होती होती है पोस्टीरियर। अब ये डिस्क का अगर हम देखेंगे तो ये हो गया एंटीरियर और ये हो गया पोस्टीरियर, ठीक है। अब जो फर्स्ट डायरेक्शन आता है पोस्टीरियर एंड सेंट्रल, तो इसमें क्या होता है, ये जो लिक्विड होता है ये पोस्टीरियर मतलब पोस्टीरियर मतलब पोस्टीरियर, तो पीछे की तरफ और एकदम सेंट्रल में निकलता है, ठीक है। तो जब भी ये लिक्विड सेंटर में निकलता है पीछे की तरफ तो इसको हम बोलते हैं पोस्टेरो सेंट्रल। जो दूसरा डायरेक्शन आता है पोस्टेरो लैटरल। अब इसमें क्या होता है, ये जो लिक्विड होता है ये पीछे की तरफ निकलता है बट लैटरल साइड में ऐसे यहाँ पे कहीं तो बाहर की तरफ निकलता है, यहाँ पे या फिर इस डायरेक्शन में, ठीक है। तो ये हो गया second type, second direction postero lateral. इसके बाद आता है पैरासेंट्रल। पैरासेंट्रल का मतलब होता है ये जो लैटरल और जो सेंट्रल होता है उसके बीच वाला पोर्शन, ये लिक्विड अगर इस डायरेक्शन में निकलता है इसके सेंटर में कहीं, तो इसको हम बोलते हैं पैरासेंट्रल। उसके बाद आता है क्वाडल माइग्रेशन। अब ये क्वाडल माइग्रेशन का मतलब नीचे की ओर, ठीक है, क्वाडल का मतलब नीचे की ओर। अब जब भी ये लिक्विड होता है, अगर हम साइड व्यू से देखेंगे, अगर ये लिक्विड यहाँ से ऐसे बाहर निकलता है, ठीक है, अगर ये बाहर निकलने के बाद नीचे की तरफ जा रहा है टूवर्ड्स अपना पेल्विक, तो इसको हम बोलते हैं क्वाडल माइग्रेशन। और अगर ये सेफल माइग्रेशन में क्या होता है, जो फिफ्थ वाला डायरेक्शन होता है, अगर ये लिक्विड बाहर निकलने के बाद ऊपर की तरफ चला जाता है अपने हेड की तरफ ऐसे इस डायरेक्शन में, तो इसको हम बोलते हैं सेफल माइग्रेशन। तो ये हो गए पांच डायरेक्शन कि लिक्विड हमारा कौन से डायरेक्शन में निकलता है पीछे की तरफ। अब इसमें एक चीज़ और होती है, लिक्विड 99% केसेस में हमेशा पोस्टीरियरली पीछे की तरफ ही निकलता है, आगे जा निकलता नहीं है, क्योंकि आगे कुछ पार्ट भी होता नहीं, पूरा अपना वर्टिब्रल बॉडी होता है और पेन करने वाला कोई पार्ट होता नहीं। जो भी सिस्टम पीछे पड़ा होता है जिसमें आता है हमारा स्पाइनल कॉर्ड, हमारे जो भी नर्व्स आते हैं वो सब पीछे होते हैं। और जब ये लिक्विड पीछे निकलता है तो इसी वजह से काफ़ी बार लोगों को Sciatica Pain या फिर नर्व पेन होने के चांसेस होते हैं। तो गाइज I hope आज की वीडियो में हमने यही देखा कि Slip Disc के कौन से चार मेजर टाइप होते हैं, उसमें क्या क्या कंडीशंस होती है, उसके बाद जब भी वो लिक्विड Slip Disc के बाद बाहर निकलता है तो कौन से डायरेक्शन में निकलता है। तो ये चीज़, ये इतना इन्फॉर्मेशन अगर आपको पता हो गया तो आपका जो भी हमारा रिपोर्ट है आप आसानी से पढ़ सकते हो। अब गाइज I hope जो भी इन्फॉर्मेशन आज मैंने आपको देने की कोशिश की ये बहुत इंपॉर्टेंट थी। ये हमारा पूरे Lower Back Pain relief relief का जो सीरीज है उसका बेस था, क्योंकि इसके बाद जो भी अभी वीडियोस आएंगे उसमें मैं सारा डिटेल में डिस्कशन नहीं करेंगे, बस मैं वो कुछ नाम जो हमारा रिपोर्ट में या मेडिकल टर्मिनोलॉजी में आती है तो उसी को मैं लेके वो वीडियो बनाऊंगा। तो गाइज I hope जो भी इन्फॉर्मेशन मैंने आपको देने की कोशिश की वो आपको पूरी तरह से समझ में आई होगी। तो गाइज मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में ऐसे किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए टेक केयर।